नमस्कार रागगीरी के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वावत है आज हमारे साथ जो कलाकार जुड़ रहे हैं उनके बारे में परिचे देने से पहले अपने इस प्रयास के बारे में बता दें हमारा प्रयास है कि हम संगीत से सकारात्मक्ता की तरफ बढ़ें और जो मुश्किल वक्त इस समय पुरी दुनिया के सामने है उसमें कुछ अच्छी बात करें कुछ ऐसे संसकारों की बात करें कुछ संगीत की बात करें कुछ किस्से सुने जिससे की हमारे भीतर पॉजिटिविटी रहे सकारात्मक्ता रहे और जो कलाकार दीपक पंडित ये आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनके बारे में इसलिए बताना जरूरी समझता हूँ कि उनसे हमारी जो महबत है रागगिरी की जो महबत है वो कई तशकों पुरानी है और सिलसला यूँ शुरू हुआ कि 93-94 के आसपास लहबाद में था और वहाँ पर जगजीद सिंग साहब की केसेट लेके आते थे और उनकी घजलों में वाइलन जो है बहुत पर्टिकुलर्ली और बहुत जादा कह सकते हैं कि बहुत मजबूती के साथ इस्तेमाल की जाती थी तो उस वाइलन से प्यार हुआ सबसे पहले और फिर जब वो समय आया जब जजीद सिंग अपने लाइब खारिक्रम पे अपने मुजीशन का परिशे देते थे तो उस तब ये पता चला कि वो जो खुबसूरत वाइलन थी उसे बजाने वाले मुजीशन थे दीपक पंडिक जी और फिर वो दोर भी आया जब वीडियो देखने लगे हम लोग और यूट्यूब और तमाम दूसरे साधन ऐसे आगे तब दीपक पंडिक जी की तस्वीर क पर्चे हुआ उनकी कला से पर्चे हुआ और कम्प्लीटली हम जो मुखबत दोढ़ाई दशक पहले शुरू हुई थी उस पर गिरफतार होगे दीपक भाई बहुत बहुत स्वागत है आपका आपने रागिरी के यूट्यूब चनल के लिए समय निकाला लेकिन ये जो मैंन समय है हम सब जानते हैं आप किस तरह से आपका ये समय निकल रहा है आप किस तरह से लोगडॉप का समय बीट रहा है उन सब का आपका मैं तहे दिल से शुक्री आदा करता हूं कि आपने मुझे इस मंच पे बुलाया ये मेरे लिए मेरी खुश किसमत ही है कि मैं आप लोगों के साथ जुड़ सका हूं क्योंकि जिस तरह का काम आप और आपकी सारी टीम कर रहे हैं जो हमारे जिसको कहना चीज जो धरोहर है जो क्लासिकल म्यूजिक या फॉर्म अफ घजल म्यूजिक घजल या गीट कहलो या हमारी जो जितनी भी जो संस्कृती है उनके लिए मैं देखता रहता हूं आपके ट्वीट्स देखता हूं यूट्यूब पे देखता हूं तो इतनी खुशी होती है मुझे कि हमारा जो संगीत है वो आप जैसे लोगों के हाथ में जो क्या है कि इन चीजों की प्रमोशन बहुत जरूरी है और वो आप काम आप और आपकी पूरी टीम बड़े खुबी निभा रहे हैं उसके लिए मैं आपको पहले धन्यवाद देता हूं और उसके अलावा जो अभी आपने मुझे पूछा कि मेरा लॉगडाउन कैसा चल रहा है तो मैं सच कहूं आपको कि म्यूजिक एक ऐसी चीज़े पूरे संसार में कि आदमी दिन दुनिया वसा भूल जाता है तो मुझे तो यार है कि जिस दिन आइतिंक 21 या 22 मार्च को में चल से जंता करिफी हुआ थ उस दिन से मैं आज तक आउगस्ट शुरू हो गया है अभी तक मैं काम ही करे जारा हूं और इंजॉय कर रहा हूं तो मुझे लॉगडाउन का कोई फरक नहीं पड़ा बहुत अच्छी वात है दीपक भाई और ये ये दिखाता भी है कि किस तरह से अगर आप अपने जीवन में अपनी कला को लेकर सकारात्मक हैं समर्पित हैं तो किस तरह से कला आपको आपके साथ चलती है ये ये रागगीरी का सवभाग है कि हम आपसे आज रूगरू हो रह उनसे बहुत बचता हूँ क्योंकि कई बार वहां जानकारिया जो है वो गलत मिलती है तो ये आज हमें मौका मिला है तो हम ये जानना चाहेंगे कि आपका जो संगीट सफर था वो कैसे शुरू हुआ कैसे आपने वॉयलिंग से ही शुरूआत की या कई कलाकारों के बारे मे उन्हें चेंज किया वो तबला बजाते थे संकूर पर आ गए बहुत सारे ऐसे कलाकार है तो आपका संगीट सफर कैसे शुरू हुआ इस पर हम जरूर जानना चाहेंगे मेरा संगीट सफर जो शुरू हुआ सरकार वो जब मैं I think 6-7 साल का था सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा मेरा इंटरिक्षिन मेरे जो मेरे भाणान किस खांदन से मैं बिलॉंग करता हम वो मैं आपको बताना जरूर चाहने पी जी आपको है लेकिन जो दरशक देख रहे हैं उनको बतना जरूर चाहनदा कि बड़ी मशूर जोड़ी हुई थी कवाली की शंकर शंभू कवाल जी जी तो ये दो भाई थे शंकर जी और शंभू जी तो शंकर जी मेरे ताओ जी मेरे अंकल और शंभू जी मेरे पिता जी तो इन्हों ने जो कवाली जगत में जो अपना एक मकाम बनाया और हमारे दादा पर दादा मतलब कहना चाहिए कि एक परंपरा चली आ रही है म्यूजिक की खांदान में तो विरासत बोल सकते हैं कि विरासत में मिला है संगीत लेकिन पिताजी और ताउजी शंकर जी और शंबू जी ताउजी पिताजी मैं ये बड़े फक्व के साथ और ब जो तो हिंदू हैं और जो खौजा गरीब नवास के चाहिते हैं जिनको गरीब नवास का बोना चाहिए रवाड मिलाए वहां पर और खिताब मिलाए अपना मैं नाम भूलना उस खिताब का खौजा पसंद खिताब जी में शरीफ की दर्गा तो ये सिलसला जो शुरू कि हम तो तब पैदा नहीं हुए थे क्योंकि हमारे जो पिताजी थे वो खुद बहुत चोटे थे 15-16 साल के होंगे और ताओ जी 2-4 साल और बड़े थे शंकर जी तो हमारे दादा की इच्छा थी कि इनकी हाजरी हो अजमेर शरीफ में दर्गा पर घरीब नवास के दर्गा पर लेकिन हिंदू थे और समय बड़ा वो आपको पता है कि होता था कि नहीं कौन है क्या है चोटे बच्चे हैं और वहां पर दिवान खाने में थोड़ी इनका हाजरी होगा वह अभी छटी शरीफ के दिन तो दादा जी जो थे हमारे वो उन्होंने बड़ी मिनते कि लेकिन कुछ हुआ नहीं तो उन्होंने अरीब नवास में अर्जी लगाई कि मैं भोका रहूंगा मर जाओंगा लेकिन जब तक यहां हाजरी नहीं लगेगी मेरे बच्चों के शंकर शंबू जी की शंकर तो वहां पर कुछ कुछ कवाल कि रीजन से नहीं आ पाए बता नियुक्त जो भी होगा तो वह स्लॉट थोड़ा खाली था तो दिवान साथ के यहां से बंदा है और बच्चे कौन है उनको बोला अंदर दिवान खाने में बुला है दिवान साथ में और उस समय करीबन का टाइम था मेरे कहल से कुछ एक चार साड़े चार बजी का कुछ टाइम था और उनको कुछ दस मिनट का टाइम दिया गया था तो कवाली का हर म्यूजिक का अपना एक डिस्रिप्लीन होता है जैसे क्लासिकल म्यूजिक है तो क्लासिकल में आप जो शुरूआत जो भी टा सलाम से तो छोटे थे पिता जी दोने चोटे थे तो ताउ जी ने और पिता जी ने बैठते के साथ नींद में थे एक दम और उठा के अंदर भेज दिया उनको तो उन्होंने सलाम पड़ दिया सलाम आखरी में पड़ा जाता है तो महबूब किब्रिया को मेरा सलाम कहना मेरा सलाम कहना तो ये शुरू कर दिया अब इससमें क्या होता है कि डिस्प्रिट मत जो जो कणून हैं और जो Subscribe के बाद बाद मुजिक नहीं होता जैसे जागरानों में तारा नानी की कता के बाद समापन हो गया तो ऐसी लौ लग गई थी वहां पर ऐसी लौ लग गई थी भाई मैं क्या बता हूं आपको कि आज भी वहां पर चर्चे होते हुश समय मीडिया उगरा नहीं वह करता था और पहली बार ऐसा हुआ अजमेर शरीफ की दरगा में कि साड़े पांच कब बच गए पता नहीं चला और जो सुबह का जो पहली अजान जो होती है तो वो जो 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 शक्स थे जिनको अजान देनी थी वह भूल गई अजान देना और घंटा बजाना भूल गई और वहां पर ऐसा महुल था दिवान खाना जो था वहां पर लोगों को हाल आ रहा है लोग टक्रे मार मार के रो रहे हैं सफेद दिवार जो खून से लाल हो गई थी और अवाज आई सुबहान अल्ला की तो दिवान साब खड़े हो गए खड़े हो के बंद करा है तो यह इतिहास में यह चीज दर्ज हो गई है कि वह अजान का टाइम टल गया और वहां से जो अवाज आई सुबहान अल्ला की और वहां पर महबूप साब थे जिनका स्टूडियो है बग बड़े आपको पता है म महबूप था जी पिताजी को और ठाओ को बाँ थे को बांबे महबूप साब लेके आयाए ते एक चाह तौप बांबे मंभी हो गया नाम हो गया पहले मंधेवी के नाम से मंभई था तो फिर मुंबई आने के बाद उनका स्ट्रगल चालू रहा स्ट्रगल तो नहीं कह सकते वह अपने काम से बड़ा प्यार करते थे तो उनकी कुछ-कुछ बहुत बढ़ता गया और पिता जी ने राग पेस्ट काम किया रागों के उपर अधारित कंपोस्ट किया है और हमेशा उन्होंने जो कवाली गाई है वो नात शरीफ या आल कहलो या सवीला मतलब वह खुजा पसंद की चीजे गई है खुजा की शान में गाई है दूसरा कभी नहीं काया है कुछ भी ना उन्होंने कभी कोई लाइफ में कंपेटिशन किया है ना किसी के साथ बोना चाहिए कि कोई बोल्राइस धंके कवाली है वो गाते तो वो नहीं वो गाते थे सिर्फ और सिर्फ वाजागरी नवासाब के लिए सूफिजम इस और वाट अल अल को डरगा गाहिए हजद के निजम दिन और यसार्थ की तो और कि अमिर खुषर साथ वो जैसे उनके पिर थे तो वोना कि exhibited अऊच्वाफ कुए रशिन की नदिदेकिते और जो गाते बजाते थे उनकी एए गलीन हो जाना है हुं में पागल हो जाना उसको सूफीजम बोलता है कि ये मेरे पीरो-मुरशिद है बस यही मेरी दुनिया बो उसको बीश्रूमाय ने थिक कर दिया आगे टाइम में आने के बाद वह महबू से भी रेलेट कर दिया वह फिरो मुर्शिद से भीरेलेट कर दिया बिempt it is wrong actually तो यह बड़ी लंबी हजदर अमीर कुसर साब आइधिंक साड़े 800 साल 700 साल पुरानी पुरानी बात होगी एकम से कम जिन्होंने कितने सारे instruments create की वो सबको पता है तो यह हमारा जो music है यह बड़ा ही पारंपारीक music है और पिता जी की ताओ जी की फिर उन्होंने अपने घुरुओं के आशिरवाद से बड़े बुज़गों के आशिरवाद से बंबे में बंगला बनाया तो वह हमारा जन्म हुआ फिर उसके बाद जब छोटा था मैं तो पिता जी की जो ट्रेनिंग थी वो यह थी कि पहले आप कोई भी जाने चाहिए चब जाने चाहिए तो सब तो वह सब प्रोसिजर चल रहा था लेकिन वह कहते हैं कि बच्चे का दिमाग होता है उसमें आप जो चीज भर दोगे वह बढ़ जाएगी तो वह चलता रहा गाने का रियाज हुआ गाना शुरू कि फिर हार्मोनियम सीखा फिर उनने अपना तबला सिखाया हमको उसका रीजन यह है कि खाली गाने से काम नहीं चलेगा यह खाली को इंस्रूमेंट लोग आप नहीं चलेगा उसे आपको रिदम का भी इल्म उतना ही होना चाहिए एब्री मुजिशन शुट लर्न अनी रिदम इंस्रूमेंट उसके बाद वो उसको गिटार करना है पियानो करना है वोकल अतलब ट्रेनिंग लेकर सीखना है जो भी करना है बट पहले आपको रिदम का ग्यान बहुत ज़रूरी है रिदम को लोग बड़े हलके में लेते हैं बट बड़ी चीज है संगीत में लेकिन सफिटिट मिनिःमम आपको राग याथ करने पड़ी कि तो वह औरिशन ग्याही कि में इन भी धिर्न पछीच्ट वह लॖंट इस लूंद्ट ये था कि उस चक्कर में ये उनको रागों के दнулढ़ी तार जुड़ा होता उस टाइम के साथ, तो सेंटिफिक रीजन भी इसके, तो मजबूरी का नाम हत्मा कांदी, वो दर से करना पड़ा, तो वो करने के बाद, महा तो खैर मैं फेल हो गया, रीडियो में तो, और करने पाया, बन उस चक्कर में राग वागरा याद हो गया, तर का फासला है, तो वो सारी चीजें बच्पन में यहां आ गई थी, हारु ने भी सीख गया, तबला भी सीख गया था थोड़ा बहुत, फिर उसके बाद गाना तो किया ही था, then one day I was watching TV, तो उसमें, तब मैं था मेरे कहल से 6-7 साल का था, 6-7 साल का था, तो मैंने पापा को अच्छा है, मैं खुद बच्चा था, लेकिन जो सामने जो TV में जिस आर्टिस को देख रहा था, जो मेंडलीन बजा रहे थे, जिनके कारण मैंने यह बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि मेरा वाइलन मैंने शुरू कैसे किया, अच्छा पिता जी यूस्टू प्ले वाइ जी, तो मैंने बुला कि पिता जी यह जो बजा रहे है, यह जो बजा रहा है, यह इंस्टूमेंट का नाम क्या है, इसको मेंडलीन कहते हैं, तो कितना अच्छा बजा रही है, फिर मैंने बोला ऊपर बड़ी सारी अलमारी थी, उसके साइड में उपर वाइलन रखा होता, तो मुझे पता भी था कि वाइलन और मैंडली में खे साथ साल के पच्चे को पना चलेंगा, मैंने यह क्या है, तो बोले यह यह इस में दो लड़का जो बजा रहा है, इसमें क्या फरक है, बोले यह फ्लक्तर रखन से बच्चता है, जे स्ट्रोक इंस्टूमेंट, वाइल और अभी मैं क्या बता हूँ उनका जो रियक्शन था उनके आंक में आसू थे और ही सेट की चलो मुझे इस चीज की खुशी है कि मेरे बाद मेरा इंस्रूमेंट बंद नहीं होगा क्या बाद अब वो जो लड़का जो मेंडलिन बजा रहे थे जो वो तो ना भविशी जिसको मैं कहता हूं जो मेरे आइडल और ऐसे कलाकार हजारों साल बाद भी नहीं पैदा हो सकते यह मेरा यकीन है वो थे यू श्री निमास लिए क्या बाद तो उनका मेंडलिन सुन करके I've started learning violin from my father तो मैंने classical की training उन से लिए ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के comment box में जाएं और अपनी राये रखें इसके अलावा रागगिरी को subscribe करें और bell notification जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरुकता पहलाने का एक मंच है जो एक registered trust है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तरपर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे कर दो कर दो